Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, ASK Automotive Limited है जिस ipo का डे टू का सब्सक्रिप्शन ओपन होने जा रहा है, जानेंगे इसका live subscription status, GMP listing कितना मिलेगा, अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो ipo है सात नवंबर को ओपन हुआ था और नौ नवंबर को क्लोज रहा, मतलब कल के दिन इसका क्लोजिंग डेट रखा गया, आज सेकेंड डे अप्लाई करने का। 834 करोड़ का बुक बिल्ड इशू ipo और ये फुल्ली ऑफर फॉर सेल है, मतलब कि इसका जो फंड जो रेज हो रहा है ये इन्वेस्टर के पास है, इन्वेस्टर अपने स्टेक को पब्लिक इशू पे जो है सो पब्लिक में जो है सो सेल कर रही है ipo के थ्रू। और यहाँ पे कंपनी जो है सो अलॉटमेंट डेट रखा गया है, अगर देखिएगा तो इसका जो क्लोजिंग होगा नौ नवंबर को, अलॉटमेंट जो होगा टेन नवंबर को अलॉटमेंट होने के चांसेस है। प्राइस बैंड है two hundred sixty eight to two hundred eighty two rupees पर शेयर की और लॉट साइज है एट फिफ्टी थ्री शेयर्स का। GM financial limited, Axis capital, ICICI securities और डबल आईएफएल सिक्योरिटीज की लीड मैनेजर है और रजिस्ट्रार है link in time India private limited. वहीं अगर हम इसके प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग हंड्रेड परसेंट का प्री इशू होल्डिंग है और इसमें रिजर्व यहाँ पे अगर हम सबके ये एंकर इन्वेस्टर से 250 करोड़ का फंड रेज कर चुकी है एंकर इन्वेस्टर अकेले। और वहीं अगर हम इसके सब्सक्रिप्शन देखेंगे तो कंपनी जो है क्यू आई बी में zero point zero three time का सब्सक्राइब किया गया, अंडर सब्सक्रिप्शन तो कोई सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ, थ्री परसेंट का ही हुआ है। H N I zero point four one percent का फोर वन टाइम का मतलब कि फोर्टी वन परसेंट सब्सक्रिप्शन है, फुल्ली भी नहीं हुआ है। रिटेल भी zero point five seven times का मतलब कि फिफ्टी सेवन परसेंट का सब्सक्रिप्शन है, फुल्ली भी नहीं हुआ है, टोटल zero point three nine times का मतलब कि वन थर्ड सब्सक्रिप्शन हुआ है इसका डे वन में, उतना कोई खास इंटरेस्ट नहीं दिखाया गया। G M P fifty five rupees का है और नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट की लिस्टिंग मिलने के चांस है, जो कि लिस्टिंग भी एक डिसेंट लिस्टिंग दे रही है, कोई बहुत बड़ी नहीं, एक डिसेंट लिस्टिंग मिल रहा है। अगर हम इसके बिजनेस की बात करें, नाइनटीन एटी एट में इनकॉर्पोरेट किया गया था, जो कि एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम्स का टू व्हीलर्स के लिए इंडिया में मैन्युफैक्चरर है। और ये कंपनी पाँच तर, चार तरह की जो है सो आ, मतलब कि प्रोडक्ट रेंज है, जिसमें फर्स्ट है ए बी सिस्टम, सेकंड है aluminium light weight precision A B system हो गया गाइस आपका एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम, और सेकंड है एल्यूमिनियम लाइट वेट प्रिसिशन जो कि ए एल पी बोलते हैं, और भी थर्ड है व्हील असेंबली जो कि two wheeler two wheeler O E M के लिए, और safety control cables S C C बोलते हैं। और ये जो है इंडिया और ओवरसीज, मतलब सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि विदेशों में भी अपने बिजनेस को ऑपरेट करती है। और जून 2023 तक कंपनी के पास जो है 15 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और लगभग इंडिया के पांच स्टेट्स में फैला हुआ है इनके सभी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, ये पांच स्टेट में फैला हुआ है। और ये ASK Automotive जो है ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स जैसे H M C I, H, H M S I, फिर H M C L, Suzuki, T V S, Yamaha, Bajaj, Royal Enfield, Denso, Magneti, Marelli and others, बहुत जितने भी टू व्हीलर्स होते हैं गाइस, टू व्हीलर्स मैन्युफैक्चरर होते हैं, उन सभी को जो है सो ओरिजिनल इक्विपमेंट ये सप्लाई करती है S ASK Automotive. और उसके बाद ये जो है उसके साथ साथ कंपनी जो इंडिपेंडेंट आफ्टर मार्केट और एक्सपोर्ट भी जो है सो प्रोवाइड करता है, एक्सपोर्ट मार्केट भी जो है प्रोवाइड करती है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ के थ्रू, जो कि अलग अलग लोकेशन पे है इसके डिफरेंट पार्ट ऑफ कंट्रीज़ में। और इसके जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है ये वर्ल्ड क्लास सर्टिफिकेशन है क्वालिटी और सेफ्टी में, जिसमें आई ए टी एफ का सर्टिफाई किया गया, आई एस ओ सर्टिफाई किया गया है।
और अगर हम इसके फिनेंशियल देखेंगे तो 21 में 1567.7 करोड़ का रेवेन्यू है और 106 करोड़ का प्रॉफिट है। 22 में twenty two thousand twenty four crore का रेवेन्यू है, 82 करोड़ का प्रॉफिट है। 23 में two twenty five hundred sixty six crore का रेवेन्यू है और 123 करोड़ का प्रॉफिट है। तो फर्स्ट क्वार्टर 24 में 657 करोड़ का रेवेन्यू और 34.8 करोड़ का प्रॉफिट है। तो कंपनी का फिनेंशियल अगर देखिएगा तो टॉप लाइन में तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो रहा है, एक अच्छी स्टेबिलिटी देखने को मिला, लेकिन बॉटम लाइन में पैंडेमिक के कारण कंपनी का 22 में फिनेंशियल में प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला था। लेकिन अगर हम इसके कुछ पॉइंट्स की बात करें, रिस्क की बात करें, तो इसका जो रिस्क है इस ipo में, रिस्क क्या है इसकी, इसका जो रेवेन्यू जनरेट होता है ना, लगभग Indian two wheeler automotive sector से लगभग 80% का रेवेन्यू जनरेट करती है, जो कि कॉन्सेंट्रेशन रिस्क क्रिएट कर सकता है। Plus top three customers contribution करती है इसके रेवेन्यू को जनरेट करने के लिए, बहुत ही सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ रेवेन्यू जो है सो टॉप थ्री कस्टमर से ही जनरेट होता है। और काउंटरफिट प्रोडक्ट्स के अवेलेबिलिटी होने का इसका जो है सो खतरा हो सकता है, जिसके कारण इसके ब्रांड को जो है सो हार्म कर सकती है। प्लस टेक्निकल नॉलेज कॉन्फिडेंशियल को भी रखने में फेलियर अगर होती है तो इसके वजह से इसके बिजनेस को अफेक्ट कर सकता है। और ये कंपनी भी जो है सो रिलाइज है थर्ड पार्टी डीलर्स पर मार्केट सेल और प्रोडक्ट्स को डिलीवर करने के लिए, और जो कि इंडिपेंडेंट आफ्टर मार्केट कैटेगरी में। और ये कंपनी जो इसका मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है ये सिर्फ ओनली हरियाणा में है, जो कि ज्योग्राफिकल कॉन्सेंट्रेशन रिस्क क्रिएट कर रहा है। और ASK की जो फ्रेश ले फ्रिक्शन प्राइवेट लिमिटेड है, जो कि कंपनी का ज्वाइंट वेंचर है, इसमें पास में लॉसेस देखने को मिला और सब्सिडियरी में निगेटिव नेटवर्थ देखने को मिला है, जो कि फ्यूचर में प्रॉफिट में टर्न होने में जो सो अगर नहीं कर पाती है, प्रॉफिट में टर्न अगर नहीं होता है तो इसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। हायर वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट का नीड है, वर्किंग एक्सपेंस का नीड है, और ये expose to foreign rate sorry foreign exchange rate fluctuation का एक्सपोज होने का खतरा हो सकता है। तो ओवरऑल थोड़ा रिस्क भी है, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्या है तो गाइस कोई भी ऑब्जेक्टिव नहीं, क्योंकि ऑफर फॉर सेल ipo है। तो ओवरऑल ये large one of the largest manufacturer है इंडिया में ब्रेक शू और एडवांस्ड ब्रेकिंग सिस्टम्स के लिए, और ये मोस्ट प्रेफर्ड पार्टनर है टू व्हीलर कंपनीज के लिए, जैसे हीरो मोटोकॉर्प, टीवीएस, बजाज जैसी कंपनीज के लिए। और अगर यहाँ देखेंगे तो कंपनी का टॉप लाइन में कंसिस्टेंट है, लेकिन बॉटम लाइन में थोड़ा सा सफ़र किया था, वही जनरल ग्लोबल ट्रेंड जो हुआ था पैंडेमिक के कारण, जिस तरह से सभी को प्रॉब्लम हुआ था, सभी कंपनीज को इस तरह के सेगमेंट में सभी कंपनीज को जैसे प्रॉब्लम हुआ था, थोड़ा इम्पैक्ट पड़ा था। लेकिन परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग प्राइस बैंड फुल्ली रखा गया। तो मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसमें Investment करना चाहते हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म कंपनी है, लॉन्ग टर्म में आपकी एक अच्छी परफॉर्मेंस बना के दे सकता है, एक अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो आप इसमें लॉन्ग टर्म में अप्लाई करना चाहते हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लिस्टिंग का अप्लाई करना चाहते हैं तो लिस्टिंग में आपको कोई बहुत बड़ी नहीं दे रही है। ऑफर फॉर सेल है तो इसमें लिक्विडिटी का इशू होता है, तो अगर आप इसमें थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो आप इस लिस्टिंग के लिए अप्लाई कीजिए। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.